हेलो फ्रेंड्स, देखिए इस भी, इस बुनाई का मैंने अपने चैनल पर शॉर्ट वीडियो डाला हुआ है। तो अब मैं किसी कारणवश ये लॉन्ग फुल वीडियो नहीं डाल पाई थी। अब जो है मैं इसका फुल वीडियो डालूँगी। देखिए तो इसमें जो है सिक्स के मल्टीपल फंदे पड़े हुए हैं और प्लस टू बस। तो इसमें मैंने कितने फंदे डाले हुए हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। उन्नीस दूनी अड़तीस, थर्टी एट फंदे मैंने इसमें डाले हुए हैं। तो अब मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले हम एक एज इट इज़ का फंदा निकालेंगे, फिर धागा आगे किया और छः फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे, इसको छोड़ के एज इट इज़ को फिर छः फंदे उल्टे और छः फंदे सीधे, छः, फिर छः फंदे उल्टे। इसी तरीके से ये हम अपनी पूरी सिलाई करेंगे। छः फंदे सीधे, छः शुरुआत में छः फंदे उल्टे, फिर छः सीधे, फिर छः उल्टे, फिर छः सीधे, इस तरीके से। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे करके देखिए ये। ये देखिए, अब इसमें सारी बुनाई में उल्टी सिलाई पूरी उल्टी ही जाएगी।
उल्टी सिलाई पूरी उल्टी निकाल के आपको दिखाते हैं। उल्टी सिलाई निकाल ली है। अब हम अपनी सीधी सिलाई पे आ गए हैं। सीधी सिलाई धागा एक एज इंच का उतार के फिर से छः फंदे उल्टे, जैसे हमने फर्स्ट सिलाई बुनी थी उसी तरीके से ये छः फंदे उल्टे छः सीधे करके इसको हम पूरा करते हैं ऐसे करके। और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी निकाल के दिखाते हैं। फ्रेंड्स, हमने उल्टी निकाल ली है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ध्यान से देखिएगा, इसमें थोड़ा सा चेंज है यहाँ पे। अब ये सीधी रो जाएगी, तो एक एज it is का फंदा छोड़ दिया, दो सीधा, अब ये दो इधर के दो बीच में बुनाई बनेगी। देखिए एक ऐसे लंबा लूप थोड़ा खींचेंगे, फिर ऐसे धागा, देखिए ऐसे इसके ऊपर ऐसे धागा करके इसी में से फिर से फंदा निकालेंगे। तो ये एक फंदे में तीन फंदे हमारे बन गए। बगल वाले में भी ऐसे ही करेंगे, थोड़ा लूज रखेंगे धागा, लूज खींचेंगे, फिर इसके ऊपर से ऐसे खींचा और ऐसे इस तरह से दो फंदों में ये छह फंदे बन गए। और ये दो फंदे ऐसे बना लेंगे ऐसे। अब ये छह फंदे हमारे आ गए सीधे, इन्हें भी सीधा ही बनाएंगे।
अब देखिए ये छः फंदे आ गए हमारे उल्टे, तो छः में दो फंदे हमने ऐसे बना लिए सीधे। अब ये दो फंदों में हम बुनाई डालेंगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे थोड़ा लूप लूज खींचेंगे, फिर इस पे ऐसे करेंगे, फिर इसमें से एक फंदा और निकालेंगे। इस तरीके से छः भेद दिए, बना दिए। ऐसे इसके ऊपर निकाला, ऐसे, ठीक है। दो फंदे ये आ गए। फिर हमें छः फंदे निकाले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और फिर से उल्टे फंदे पे आ गए हम, एक, दो। अब इसको फिर से बनाएंगे। लंबा लूप खींचा थोड़ा लीप की डिजाइन बनाने के लिए, ऐसे एक में तीन बनाया, फिर से दूसरे में लंबा लूप खींचा, ऐसे, ये एक, दो। अब ये छः फंदे हमारे सीधे बचे तो उनको भी हम ले लेंगे। ये एज it is का है तो इसको भी हम बुन लेंगे, ठीक है। अब उल्टी सिलाई आ गई हमारी, तो उल्टी सिलाई में देखिए पहले तो ये छः सारे ही बुन, उल्टे ही बुनेंगे। जो हमने तीन लूप निकाले थे, एक में तीन फंदा बनाया था, उसको स्किप करेंगे, स्लिप करेंगे। ये देखिए अब ये आ गए ये तीन फंदे लूप वाले, तो इनको हम ऐसे खींच के स्लिप कर दिया। थोड़ा सा ऐसे हम खींच लेंगे बैलेंस करने के लिए, स्लिप कर दिया। अब फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर दो फंदे और, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए ये स्लिप वाला आ गया फंदा, एक का तीन वाला ये रहा, फिर दूसरा भी किया हमने ऐसे, ये रहा।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, एक, दो, तीन, चार। अब ये स्लिप वाला आ गया फंदा हमारा, ऐसे, ये फिर से ऐसे, दूसरा भी, और ये तीन हमने ऐसे उतार दिया। ठीक है, ये देखिए हम अपने सीधे साइड आ गए। अब सीधी साइड हमें क्या करना है, एक तो ये एज it is का, फिर से सीधा फंदा निकालना है, सीधा नहीं, देखिए सॉरी। अब हमें ये तीन फंदे, ये वाले, ये तीन फंदे हमें इस सिलाई पे खींच लेने हैं ऐसे करके, और ये दो आगे के फंदे बीच में लाने हैं ऐसे, और ये वापस से इस पे चढ़ा लेने हैं तीनों फंदे। देखिए ऐसे करके वापस से चढ़ा लिए, और ये इसमें ऐसे सिलाई डालेंगे ऐसे करके पीछे ले जाके इसको बुन लिया। ठीक है, इस तरीके से ये बीच के दो सीधे बंदा बना दिए ऐसे। अब ये आ गया, इसको इस पे लेंगे, ये दो वाले फंदे जो पीछे वाले थे ये बीच में लाएंगे, इसको ले जाएंगे पीछे, आराम से ध्यान से इसको उतार दिया और ये बीच में ले आए, इसको बुन लिया जो दो फंदे पीछे वाले थे। अब ये लूप वाला है, लूप को तीन का एक मिला के बना देंगे। ये देखिए, ठीक है, ऐसे आ गई हमारी ये लीप। अब ये छह फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब ये दो फंदे आ गए, इनको हमें बीच में लाना है, ये ये वाले दो फंदों को यहाँ बीच में लाना है। तो सबसे पहले तो ये लूप वाले में ये सिलाई हम डालेंगे, इसको ऐसे सिक्योर कर लेंगे और धीरे से खसका लेंगे हम अपनी, और ये दो फंदे ऐसे डाल लिया। अब इस पे चढ़ा के ऐसे लूप को हमने ऐसे बना लिया, ठीक है। अब एक आगे वाले फंदे जो दो बीच में लाए थे उनको बुन लेंगे। अब इसको पीछे ले जाएंगे ये लूप वाला फंदा और दो पीछे के आगे लाएंगे। तो हम इसको क्या करेंगे, इसको ऐसे करके ऐसे दोनों सिलाई में एक में करेंगे और इसको भरेंगे लूप में, इसको धीरे से खसका देंगे, ये पीछे आ करके इसको आगे ले आएंगे, ठीक है। इसको बना लिया और ये बुन लिया। लूप का जो तीन, एक में तीन फंदे बनाए थे उसको हमने ऐसे बुन लिया। फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अब देखिए यहाँ पे हम फिर आ गए। तो इसको हमने भरा, लूप वाले फंदे को आगे लाए, इसको धीरे से खसकाया, स्लिप कर दिया और इसको इधर ले आए और इसको बुन लिया ऐसे। और ये बुन लेंगे दो फंदे। अब ये पीछे ले जाएंगे हम, तो हम दोनों ही एक पे भर लेंगे इस तरीके से और इसको भर बना के धीरे से स्लिप करके इसको ले आए बीच में, बुन लेंगे इसको। अभी चार फंदे हमारे बीच में आ गए और ये लूप वाला बुन जाएगा, ठीक है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, ये देखिए ऐसी आई। अब उल्टी सिलाई पूरी उल्टी जाएगी। उल्टी सिलाई निकाल के ले आए हैं। अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा चेंज है। अब हमारे यहाँ पे उल्टे फंदे छः बनेंगे और ये छः फंदे सीधे बनेंगे, बस इतना ही इसमें बदलाव है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सीधे हो गए। अब ये जो सीधे फंदे थे उनको हम उल्टा बनाएंगे। धागा आगे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। बस इसको पूरा ऐसे ही करेंगे। इसको सीधा छः सीधे छः उल्टे, छः सीधे छः उल्टे, और फिर उल्टी सिलाई पूरी उल्टी निकाल के दिखाते हैं कि अब हम सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बना रहे हैं, ठीक है। जैसे पहले बनाया था हमने, ये देखिए सीधे पे सीधा बनाया, उल्टे पे उल्टे फंदे। अब फिर से सीधे पे सीधा बनाएंगे। ये देखिए इसी तरीके से पूरी सिलाई करेंगे, उल्टी सिलाई पूरी उल्टी लाएंगे, फिर दिखाएंगे आपको। ये देखिए हम निकाल लाए उल्टी सिलाई भी। अब हम फिर से वही बुनाई लूप निकालने वाली करेंगे। तो इसको तो छः पूरी बुन लेंगे, एक एज स्टिच और छः फंदे बनाए हमने, ठीक है, इस तरीके से। अब क्या करना है, ये दो बनाए ऐसे सीधे और इसमें लूप के निकालेंगे, ऐसे खींचा, इसके ऊपर से ऐसे निकाला, फिर दूसरा लूप बनाया, छोड़ दिया, फिर ऐसे खींचा, इसके ऊपर से ऐसे लूप निकाला और फिर खींच दिया। बस इतना ही करना है। फंदे थोड़े लूज लेंगे जिससे ये लूप टाइट ना हो। गाइज आप मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए। और आप ये भी बताइए कि आप ये मेरी बुनाई कहाँ से देख रहे हैं, जिससे मुझे पता चले कि आप कहाँ कहाँ से मेरा वीडियो देखा जा रहा है। देखिए फिर से लूप आ गया। ये देखिए दो लूप बन गए। अब ये दो फंदे बचे। जो भी आपको बुनाई जहाँ से समझ में नहीं आ रही है कमेंट करके बताइए, मैं आपको दोबारा बताऊंगी उसको बुनाई को। और कमेंट में ये भी लिखिएगा गाइस आपको मेरे सिखाने का तरीका कैसा लगता है।
ये भी सीधा जाएगा। ये देखिए, दो बना लिए हमने। अब दो लूप ऐसे ऐसे छोड़ दिया, ऐसे ऐसे ऐसे। उल्टी सिलाई में वही होगी, उल्टी जो लूप लिए हुए हैं वो स्लिप होंगे। दो, तीन, ये लूप लिया, इसको थोड़ा खींच के स्लिप कर देंगे। फिर ये लूप लिया, अपनी तरफ खींच के स्लिप कर देंगे। अभी लूप आ गया, ऐसे खींचा, ये भी लूप आया। ये देखिए फिर से लूप आ गया, ऐसे खींचा, फिर से ये लूप आया, फिर से इसको खींचा। ये देखिए अब हमने इतना बना लिया है। अब हम आ गए अपनी सीधी सिलाई पे। तो सीधी सिलाई कैसे होगी हमारी, देखिए ये छः फंदे सीधे, छः फंदे। अब ये दो फंदों को हम बीच में लाएंगे, इसको लूप को भरा, सावधानी से खींच लिया और ये दो फंदों को हमने इस सिलाई में डाला ऐसे, और ये लूप को ऐसे किया और बुन दिया ऐसे।
ऐसे। अब ये दो फंदे हमें बीच में लाने हैं तो इस पे चढ़ा लेंगे हम ऐसे करके, ऐसे इसमें फंसा के स्लिप कर देंगे। और ये दोनों फंदे हम लूप वाले ये दोनों बुन लेंगे। एक, दो। ये देखिए जो साइड के दो फंद, चार फंदे थे वो बीच में आ गए और ये लूप हमारा साइड में आ गया और इसको चार को एक कर दिया ऐसे, ठीक है। ये देखिए अब फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अब ये लूप वाले आ गए, ये देखिए बुनाई वाले, तो इसको हम लूप को लेंगे और धीरे से स्लिप कर दिया, इसमें भर लिया, वापस इस पे आए और ये लूप को बना लिया। ये दो फंदे बुन लिए आगे वाले जो बीच में लाए थे। अब देखिए इसको हम ऐसे चढ़ा लेंगे ऐसे करके और ये लूप को पकड़ेंगे, ऐसे स्लिप कर देंगे और ये यहाँ भर लेंगे इस तरीके से। फिर से बना देंगे इसको, ठीक है। अब ये लूप बना दिया तो ये एक लीप की शेप ले लेगा। अब चार फंदे, छः फंदे फिर से हमारे जाएंगे सीधे। देखिए अब ये लूप हमारा फिर बीच में जाएगा, तो पहले हम लूप वाले में डालेंगे, स्लिप किया और इसको इसमें, इसको इसमें भर लिया। अब इसको इधर जाएंगे, ऐसे किया, ठीक है। दो फंदे सीधे इस तरीके से। अब ये लूप हमारा पीछे जाएगा, तो देखिए इसको ऐसे किया, खसकाया, ये पीछे वाले को ऐसे भर लिया, ऐसे किया और ये बुन दिए, दो फंदे बुने।
और ये लूप वाला ऐसे बना लिया, देखिए, ठीक है। ये एज it is का फंदा। अब उल्टी सिलाई पूरी उल्टी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पूरी बुनाई बना ली है, इस तरीके की आएगी बनने के बाद। तो आप ये देखिए, ये सारी लीव्स हैं। अब की बार यहाँ पे उल्टे, यहाँ सीधे, यहाँ उल्टे, यहाँ सीधे, यहाँ उल्टे, यहाँ सीधे, फिर ऐसे ही बना के ये दो गांठ बना के फिर बुनाई डालेंगे। इस तरीके से हमारे आप जितना बड़ा बनाना चाहें बना लेंगे। बैक साइड से ये ऐसे दिखता है, ठीक है। तो गाइस बनाइए आप और बना के मुझे कमेंट कीजिए कि आपने ये प्रोजेक्ट किसमें डाला है। और जहाँ आपको कुछ भूल रहे हो आप मेरे से कमेंट करिए और जानिए। Okay bye.